सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का आज के इस वीडियो में स्वागत है। भाइयों बहनों, आप देख सकते हैं निदेशालय बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार उत्तर प्रदेश लखनऊ से 11 जनवरी को आपकी नई निदेशक जो सरनीत कौर ब्रोका जी हैं, उनके द्वारा ये आदेश जारी किया गया है। और अगर आप देखें इस लेटर को ध्यान से तो बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी इसमें लिखी हुई है। तो आइए इसको पूरा देखते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। लिखा है, जिला अधिकारी ललितपुर के पत्रांक संख्या छह सौ चौरानवे, जो कि उन्होंने 20 बारह 2022 के द्वारा की गई संतुति के आधार पर श्रीमती प्रीति भिलवारे बाल विकास परियोजना अधिकारी तालबेहट जनपद ललितपुर को उनके विरुद्ध निम्नलिखित आरोपों के संबंध में अनुशासनिक कार्रवाई प्रस्तावित करते हुए एतत् द्वारा तत्काल प्रभाव से निलंबित किया जाता है। साथ ही साथ आप देख सकते हैं आगे लिखा गया कि बाल विकास परियोजना अधिकारी तालबेहट के पद पर रहते हुए आंगनबाड़ी कार्यकर्ती से मुख्य सेविका द्वारा यानी सुपरवाइजर द्वारा अवैध वसूली के संबंध में वायरल वीडियो में संबंधित के विरुद्ध तत्समय किसी प्रकार की कार्रवाई न किया जाना, अपने पदीय दायित्वों कर्तव्यों का सम्यक निर्वहन न करना एवं अपने अधीनस्थ कर्मचारी पर शिथिल नियंत्रण के बारे में उन्होंने दर्शाया है। साथ ही लिखा है, जिलाधिकारी अनुमोदन के उपरांत स्थानांतरित परियोजना में योगदान न किया जाना, उच्चाधिकारियों के आदेशों की अवहेलना एवं मनमाने ढंग से कार्य किया जाना। साथ ही लिखा है, माह जो मई है 2022, जून 2022 और जुलाई 2022 एवं अगस्त भी 2022 में पीएफएमएस पोर्टल पर पीएलआई फीडिंग का कार्य नहीं कराया जाना, शासकीय कार्यों के संपादन में लापरवाही बरतना, समयानुसार जो है पूर्ण ना करना, इन सभी चीजों को उन्होंने लिखा है। और नीचे फिर लिखा कि उत्तर प्रदेश सरकारी सेवक अनुशासन एवं अपील नियमावली 1999 के नियम 7 के अंतर्गत एतद द्वारा विभागीय कार्रवाई जो है संस्थित की जाती है और जिला कार्यक्रम अधिकारी झांसी को जांच अधिकारी नामित किया जाता है तथा जनपद जो है यहां पर झांसी उत्तर प्रदेश से संबद्ध किया जाता है। तो इस तरह से आप देखिएगा यहां पर ये चीजें लिख करके भेजी गई हैं। आगे देखो और क्या लिखा गया, निलंबन अवधि में श्रीमती प्रीति भिलवारे बाल विकास परियोजना अधिकारी को वित्तीय नियम संग्रह खंड 2 भाग 2 से 4 के मूल नियम 53 के प्राविधानों के अनुसार जीवन निर्वाह भत्ते की धनराशि अर्धवेतन पर देय अवकाश वेतन की राशि के बराबर देय होगी तथा उन्हें जीवन निर्वाह भत्ते की धनराशि पर महंगाई भत्ता यदि ऐसे अवकाश वेतन पर देय हैं वो भी अनुमन्य होगा, किंतु ऐसे कर्मचारी को जीवन निर्वाह भत्ते के साथ महंगाई भत्ता यथा महंगाई भत्ते का उपांतिक समायोजन प्राप्त नहीं था। निलंबन के दिनांक को प्राप्त वेतन के आधार पर अन्य प्रतिकर भत्ते भी निलंबन की अवधि से इस शर्त पर देय होंगे जब इसका समाधान हो जाए कि उनके द्वारा इस मद में व्यय वास्तव में किया जा रहा है जिसके लिए उक्त प्रतिकर भत्ते अनुमन्य हैं। उपयुक्त प्रस्तर दो में उल्लिखित मदों का भुगतान तभी किया जाएगा जब श्रीमती प्रीति भिलवारे बाल विकास परियोजना अधिकारी इस आशय का प्रमाण पत्र प्रस्तुत करें कि वह किसी अन्य सेवा योजन या वित्तीय एवं व्यवसाय में नहीं लगी हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरह से एक ये पूरा मैटर आया है, जो कि आप अगर ध्यान दें तो ये ताल बेहट परियोजना का है। और यहां पर आपको पता है इस बारे में ऑल इंडिया ने भी वीडियो दिखाया था। श्रीमती प्रीति भिलवारे बाल विकास परियोजना अधिकारी तालबेहट जनपद ललितपुर, इनके विरुद्ध जो कार्रवाइयां हुई हैं उसी के बारे में है। निदेशक मैडम का सरनीत कौर ब्रोका जी का जो भी कहना है लिखित रूप में आप यहां पर देख सकते हैं इस बारे में। तो इसीलिए मैं कहता रहता हूं, देखो इस जानकारी को बबीता बहन है आजमगढ़ से जिन्होंने भेजा है। अब मैं यह समझाना चाहूंगा बहनों को अपनी कि जब भी कुछ करें तो उसके सबूत जरूर हो। अगर आपके पास सबूत है और तो फिर आप जो है जंग जीतेंगी, लेकिन अगर सबूत नहीं है, भले ही आपका शोषण अधिकारी कर रहे हो, आप कभी नहीं जीतेंगी, क्योंकि वो अधिकारी अधिकारी की ज्यादा पक्ष लेते हैं। कई बार आपने देखा है उल्टे बहनों पर ही कार्रवाइयां अधिकारी करवा देते हैं, जबकि उल्टे शोषण वही करते हैं। लेकिन आप ध्यान रखना जीवन में, अगर आपके पास सबूत है इस चीज के कि आपका वो शोषण कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, तो फिर कार्रवाइयां होंगी। अगर आप उसके लिए लड़ेंगे तभी होंगी। अब ये नहीं कि आपका शोषण हो रहा है, आप चुपचाप बैठे हैं और आप सोचते हैं हमारा नाम भी सामने ना आए और कार्रवाई हो जाए, तो ये बिल्कुल भी संभव नहीं है, क्योंकि आपको पता है लड़ने के लिए सामने आना भी जरूरी होता है। बिना मैदान में उतरे जंगें नहीं जीती जाती, ये आप सब बहनें जानती हैं। फिलहाल चलते हैं आगे, आपको बताते हैं आंगनबाड़ी निर्माण ना कराने वाले सचिवों का रुकेगा वेतन। ये सचिव कोई निदेशक मैडम वाले या ऊपर सचिवालयों में बैठने वाले सचिव नहीं है, ये ग्राम वाले सचिव हैं, ग्राम सचिव जो होते हैं, तो उनके बारे में चीजें हैं। तो आइए देखते हैं। तो आंगनबाड़ी केंद्रों का जहां कहीं भी निर्माण होना है उसमें लापरवाहियां ना बरती जाएं, इसी उम्मीद के साथ आपको ये वीडियो दे रहे हैं। हमीरपुर में एक ये आर्टिकल सामने आया कि शासन की प्राथमिकताओं और विकास कार्यों की मासिक समीक्षा बैठक बुधवार को जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रभूषण की अध्यक्षता में कलेक्ट्रेट स्थित डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम सभागार कक्ष में कराई गई। बैठक में जिलाधिकारी ने कहा कि जिन ग्राम पंचायतों में अभी तक आंगनबाड़ी केंद्रों का निर्माण नहीं हो पाया है वहां के सचिवों का वेतन रोका जाए। विकास कार्यों में किसी भी दशा में शिथिलता न बरती जाए। निर्माण कार्यों को समयबद्ध ढंग से किया जाए। कहा कि मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना के अंतर्गत अधिक से अधिक पात्र जोड़ों का चयन करो। 18 जनवरी को भव्य सामूहिक विवाह आयोजित किया जाएगा। तो आगामी 18 जनवरी को सामूहिक विवाह वाले कार्यक्रम होंगे। डीएम ने गौशालाओं में चारा, पानी, भूसा की उपलब्धता भी सुनिश्चित करने और गौवंशों को ठंड से बचाव के लिए भी समुचित प्रबंध रखने के निर्देश दिए हैं। प्राइवेट लोगों के अन्ना जो यहाँ पर घूमने वाले पशुओं को कैटल कैचर के माध्यम से पकड़कर गौशाला में छोड़ा जाए। ये सब चीजों के बारे में यहां पर दिया गया है। तो जिलाधिकारी ने विकास कार्यों की समीक्षा बैठक में इन चीजों के बारे में संज्ञान लिया, जिसमें आंगनबाड़ी के निर्माण कार्यों की जो धीमी गति है, जिसमें बरती जाने वाली लापरवाही पर भी संज्ञान लिया गया। अब देखिएगा यहां पर बात करते हैं अगले एक लेटर की। जिला कार्यक्रम अधिकारी बाल विकास परियोजना सोनभद्र के राजीव सिंह जी हैं। 11 तारीख का उनका ये लेटर है जो कि उनके वहां के सभी सीडीपीओ महोदयों को भेजा गया है। लिखा गया है कि 11 जनवरी को मुख्य विकास अधिकारी महोदय के द्वारा जनपद सोनभद्र में कार्यरत आंगनबाड़ी सहायिकाओं का अद्यतन शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र की छाया प्रति सहित मांगी गई है। तो जिसमें कि आप देखिएगा कि क्रम संख्या का कॉलम, परियोजना के नाम का, आंगनबाड़ी केंद्र के नाम का, सहायिका के नाम का और अद्यतन शैक्षिक योग्यता और अभियुक्ति, इतने कॉलम बने हैं। नीचे लिखा है, अतः आपको निर्देश किया जाता है कि जनपद सोनभद्र में कार्य करने वाली आंगनबाड़ी सहायिकाओं का अद्यतन शैक्षिक योग्यता प्रमाण पत्र की छाया प्रति सहित संलग्न प्रारूप पर सूचना दो दिन के अंदर कार्यालय को उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें, जिसके बारे में एक ये जानकारी आई। ऐसे ही आपको बता दें, इसको भेजा था उर्मिला बहन ने जो सोनभद्र से आती हैं। तो देखो आज के इस वाले वीडियो को भाइयों बहनों हम बहुत ज्यादा लंबा नहीं खींचेंगे। मैं यही कोशिश करूंगा कि बढ़िया से बढ़िया खबरें आप देखें और पूरा वीडियो देख करके बहनों जाएं, लाइक करके जाएं। लेकिन चैनल से अगर ना जुड़े हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इतनी छोटी सी रिक्वेस्ट आप सबसे हमारी जरूर रहेगी। धन्यवाद।